Hello everyone, welcome to the channel the Zorawar classes. और भाई ये है आपकी सरप्राइज क्लास रात को 10 बजे की, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको कहा था कि एक सरप्राइज क्लास भी है, क्लास नंबर 6 जो है वो होगी हमारी CURRENT AFFAIRS की। और आपको पता होगा कि 2 OCTOBER के बाद हमारी CURRENT AFFAIRS क्लास नहीं आई है, सॉरी 1 OCTOBER के बाद, आज हो गई है फिफ्थ ऑफ OCTOBER। 3 दिन से हमारी CURRENT AFFAIRS की क्लास नहीं आ रही थी। उसका रीज़न है कि अब हमारी क्लासेस मंडे टू फ्राइडे चलेंगी। क्लासेस जो है 6 इन अ डे होगी। मैंने 5 बोली थी अभी तक आपको, लेकिन ये आपकी सरप्राइज क्लास है CURRENT AFFAIRS की, क्योंकि जो हमारा शेड्यूल था उसमें CURRENT AFFAIRS का जिक्र जो है अभी तक हुआ ही नहीं था। और CURRENT AFFAIRS जो है कि वन ऑफ द इंपॉर्टेंट है, जो मैं अभी तक कंटिन्यू कर रहा हूँ उसको, जब से हमने केवीएस की प्रिपरेशन स्टार्ट की है नाइनटीन ऑफ अगस्त। तो ये आगे भी जारी रहेगी और इसका टाइम 10 बजे या 10:30 बजे का रहेगा, ठीक है। या तो 10 बजे आएगी ये क्लास जो है, या ये रात को 10:30 बजे आएगी। इन दोनों में से एक टाइम रहेगा। आपको कल से शेड्यूल भी दे दिया जाएगा, टाइम टेबल शेड्यूल, जो कि आपको व्हाट्सएप के थ्रू भेज दिया जाएगा, जो कि आप नंबर हमें दिए हुए हैं, आपने अपने व्हाट्सएप के ब्रॉडकास्ट चैनल से जुड़े हुए हैं हमारे, उनको मिल जाएगा लिंक, टाइम टेबल वगैरह सब, कि दिन में किस तरीके से कितने कितने बजे कौन कौन सी क्लास होगी। नीचे डिस्क्रिप्शन में ना टेलीग्राम चैनल का लिंक है, उसको जरूर ज्वाइन कर लो सब। उसका रीज़न है, उसका रीज़न ये है कि जब मैं ब्रॉडकास्ट पे कई लोगों को, आ, भेजता हूँ तो नहीं जाता है वो। क्यों? क्योंकि उनकी प्राइवेसी की वजह से। उन्होंने कुछ प्राइवेसी ऐसी की हुई होती है कि, अ, जो अननोन, अ, नंबर है या जो, अ, ब्रॉडकास्ट से कोई मैसेज आएगा वो आप लोगों तक पहुंचता ही नहीं है। और कई बच्चों के पास इस वजह से नोटिफिकेशन नहीं जाता और वो कहते हैं कि सर आपने हमें ग्रुप में ऐड नहीं किया। देखिए ग्रुप तो कोई है ही नहीं, वो ब्रॉडकास्ट चैनल है, आपको इंडिविजुअल मैसेज आएंगे। या तो अपनी प्राइवेसी चेंज करो, या उससे अच्छा तरीका है नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक है KVS preparation के नाम से, उसे ज्वाइन कर लो, ठीक है जी। और अभी 9 बजे जो है आपकी सोशल रिफॉर्मर्स की क्लास रही थी ईवीएस की, कल जो है रीजनिंग के ले लेंगे। मेरा जो है ऐसे ही चलता रहेगा, क्योंकि मैं जो हूँ आपको 4 सब्जेक्ट पढ़ा रहा हूँ, कंप्यूटर, रीजनिंग, ईवीएस और CURRENT AFFAIRS, है ना। जीके भी इसमें इंक्लूड रहेंगी, 5 हो जाएंगे एक तरह से। तो ये जो दोनों हैं, मैं आपकी रात को 10 बजे तो आपकी रेगुलर रहेगी CURRENT AFFAIRS, 9 बजे वाली जो क्लास है उसमें कभी हम रीजनिंग पढ़ लेंगे, उसमें कभी हम ईवीएस पढ़ लेंगे और उसमें कभी हम कंप्यूटर पढ़ लेंगे। मे-, मेन जो है उसमें हम रीजनिंग का पार्ट कवर करेंगे। क्यों? क्योंकि tgt में जो रीजनिंग है वो 40 नंबर की आती है, इस वजह से, ठीक है जी। चलिए आज की जो अपनी क्लास स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन लेते हैं आज का। आईपीएल में सुरेश रैना को पीछे छोड़कर कौन सबसे ज्यादा 194 मैच खेलने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं? Who has become the first player to play the most 194 matches in IPL, leaving behind Suresh Raina? आप लोगों को पता होगा कि सुरेश रैना जो है इस साल आईपीएल नहीं खेल रहे हैं। वैसे तो सबसे ज़्यादा एक टाइम पर रन बनाने वाले भी थे, आ, मतलब कि सबसे ज़्यादा रन उन्होंने बनाए थे आईपीएल में, आ, लीडिंग, आ, बैट्समैन थे, लेकिन अब जो है वो विराट कोहली हो गए हैं। और वो सबसे ज़्यादा मैच खेलने वाले भी थे। कब तक? कल तक। कल चेन्नई के ही महेंद्र सिंह धोनी ने उनका रिकॉर्ड तोड़ दिया। क्यों? क्योंकि इस साल जो है सुरेश रैना आईपीएल नहीं खेल रहे हैं अपने फैमिली कारणों की वजह से। वो दुबई तो गए थे लेकिन आईपीएल का पार्ट नहीं हुए, वो उसको छोड़ के बीच में ही आ गए थे। तो सुरेश रैना ने खेले हैं 193 मैचेस और अब महेंद्र सिंह धोनी ने खेले हैं 194 मैचेस और उनका रिकॉर्ड तोड़ दिया है। महेंद्र सिंह धोनी सबसे ज़्यादा आईपीएल मैच खेलने वाले खिलाड़ी बन गए हैं।
उन्होंने इस मामले में अपनी IPL team Chennai Super Kings के साथ ही सुरेश रैना को पीछे छोड़ दिया है। धोनी के नाम अब आईपीएल के 194 मैचेस हो गए हैं। सुरेश रैना ने अब तक वन नाइन, कुल 193 मैचेस खेले हैं, जिसमें 5368 रन्स बनाए हैं। चेन्नई टीम तीन बार लग, मतलब तीन बार जो है आपके आईपीएल ट्रॉफी जीत चुकी है, साल 2010, 2011 और 2018। और हम आपको बता दें कि एक ही टीम के लिए सबसे ज्यादा मैच खेलने का जो रिकॉर्ड है वो कप्तान विराट कोहली, उनके जो आरसीबी के कप्तान है, उनके नाम है 180 मैच खेलने का। तो देखो एक ही क्वेश्चन में कितने सारे इन्फॉर्मेशन मैंने आपको प्रोवाइड कर दी है कि आईपीएल जैसे आजकल चल रहा है, अभी करंट चल रहा है तो करंट बनेंगे उससे क्वेश्चन। सबसे ज्यादा हो गए हैं महेंद्र सिंह धोनी, उसके बाद हैं आपके सुरेश रैना, और उसके बाद मैं आपको बता दूं 192 मैचेस के साथ है रोहित शर्मा। एक ही टीम से सबसे ज्यादा मैच खेलने वाले हैं हमारे विराट कोहली, उन्होंने खेले हैं आपके आरसीबी से, वो पहले सीजन से और अभी तक आरसीबी के साथ जुड़े हुए हैं। महेंद्र सिंह धोनी और सुरेश रैना जो हैं ये अलग-अलग टीम में चले गए थे बीच में दो साल, अगर आपको याद हो, एक गुजरात करके एक टीम आई थी, एक पुणे करके आई थी। धोनी पुणे की टीम में चले गए थे, रैना जो है वो गुजरात की टीम में चले गए। तो एक ही मैच, एक ही टीम से उन्होंने सबसे ज्यादा मैच नहीं खेले हैं, वो खेले हैं आपके विराट कोहली ने 180 मैच। ठीक है जी, अच्छे क्वेश्चन थे सारे, नोट्स कर लेना इनको, अपने नोट्स बना लेना तरीके से। क्वेश्चन नंबर सेकंड, स्वच्छ भारत पुरस्कार 2020 में किस राज्य को पहला स्थान प्राप्त हुआ है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार क्वेश्चन है बहुत ही। Which state has got first place in Swachh Bharat award 2020? ये मैं आपको बता दूं, ये मिला है जी गुजरात को। ठीक है, अब बात करते हैं जो आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट है, उन्होंने गुजरात को तो फर्स्ट दिया है और सेकंड दिया है उन्होंने उत्तर प्रदेश को। यूपी इसमें सेकंड आई है एज स्टेट अगर हम बात करें। केंद्र सरकार ने स्वच्छ सुंदर, उसके बाद सामुदायिक शौचालय अभियान और गंदगी मुक्त भारत, ये तीन मिशन चालू किए थे पूरे इंडिया में। उस पे इन्होंने जो है अवार्ड दिए हैं, अब अवार्ड दिए हैं स्टेट को, ठीक है, उसके बाद इन्होंने अवार्ड दिए हैं डिस्ट्रिक्ट को, डिस्ट्रिक्ट वाइज भी फर्स्ट सेकंड थर्ड अवार्ड दिए गए हैं, state wise first second third award दिए गए हैं। उसके बाद इन्होंने ब्लॉक में अवार्ड दिए हैं फर्स्ट सेकंड थर्ड, और उसके बाद इन्होंने विलेज जो है उनमें भी अवार्ड दिए हैं। तो स्टेट तो आपको पता लग गया, अब मैं आपको डिस्ट्रिक्ट बता देता हूँ। डिस्ट्रिक्ट जो फर्स्ट आया है वो तमिलनाडु का तिरुनेलवेली है, तो मैं आपको लिख के दिखा देता हूँ, ये इसको जो है अपने नोट्स में कर लेना, तिरुनेलवेली। एक तो भाई ये इनके नाम साउथ में ऐसे होता है ना, ये डिस्ट्रिक्ट जो है फर्स्ट आया है इस चीज में, स्वच्छ भारत अवार्ड 2020 में अगर डिस्ट्रिक्ट की बात करें। अगर ब्लॉक की बात करें तो मध्य प्रदेश के उज्जैन डिस्ट्रिक्ट के खाचरोद, खाचरोद जो ब्लॉक है वो फर्स्ट आया है, ये अपना लिख लेना। और अगर हम बात करें विलेज की तो भैया चित्रा नूर गांव, चित्रानूर गांव, चित्रानूर विलेज जो है आपकी तमिलनाडु की, तमिलनाडु की चित्रानूर विलेज जो है वो फर्स्ट आई है। तो भाई ये तीनों क्वेश्चन अपने आप में, चारों क्वेश्चन स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, ब्लॉक और विलेज अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। नोट्स में अपने हिसाब से इसको लिख लेना, ठीक है जी। चलिए क्वेश्चन लेते हैं next, question number third. IPL चल रहा है तो आईपीएल की बात जरूर होगी, आईपीएल करंट के क्वेश्चन बहुत बनाएगा। हाल ही में आईपीएल में 5000 रन पूरे करने वाले तीसरे बल्लेबाज निम्न में से कौन बन गए हैं? Recently who became the third batsman to complete 5000 run in IPL? ये बन गए हैं हमारे रोहित शर्मा, विराट कोहली और सुरेश रैना के बाद, ठीक है ना। सिंपल सा बस इतना ही याद रखो इसमें। क्वेश्चन नंबर लेते हैं फोर्थ, और क्वेश्चन नंबर फोर्थ है महा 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 इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट। अगर आप न्यूज़ वगैरह पढ़ते हो, जो कि मैंने बोला हुआ है कि CURRENT AFFAIRS के लिए न्यूज़पेपर वगैरह बहुत इंपॉर्टेंट है, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में हिमाचल प्रदेश के रोहतांग में किस सुरंग का उद्घाटन किया है? Prime Minister Narendra Modi recently inaugurated which tunnel in Rohtang, Himachal Pradesh? और इसका आंसर है आपका अटल सुरंग। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 3 OCTOBER 2020 को हिमाचल प्रदेश, प्रदेश के रोहतांग में एक महत्वपूर्ण अटल टुरंग, अ, अटल सुरंग का टनल कह रहा हूं, अ, अटल सुरंग का उद्घाटन किया है, ठीक है जी। उसके बाद मैं आपको बता दूं, अ, अटल सुरंग दुनिया की सबसे लंबी राज्य मार्ग सुरंग होगी। इस सुरंग के कारण मनाली और लेह के बीच की दूरी 40 यानी कि 46 किलोमीटर की जो है कम हो जाएगी और यात्रा का समय भी 4 से 5 घंटे कम हो जाएगा। इसकी जो लंबाई है सुरंग की वो 9.02 किलोमीटर मापी गई है, ठीक है। और ये वर्ष भर जो है मनाली को लाहौल स्पीति की घाटी जो है उससे जोड़े रखेगी, ठीक है जी। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है अपने आप से, और उन लोगों के लिए बड़े मजे आ गए हैं जो मनाली से और लेह जाना चाहते हैं बाइक से। I am one of them, but मेरे साथ ऐसी एक, आपको पता हो, एक बीमारी होती है स्लिप, अब क्या लिख रहा हूँ मैं, स्लिप डिस्क की। जिस जिसको पता है भाई उनको पता होगा स्लिप डिस्क में कितना दर्द रहता है कमर में। I am one of them, but ज़रूर मैं इसको ठीक करूंगा, ठीक नहीं करूंगा तो कुछ तो आराम करके। और ये मेरा भी सपना है कि भैया मनाली से जो है लेह बाइक से बुलेट से जाया जाए। मन तो ये करता है दिल्ली से बुलेट उठाओ और निकल लो, घूमने का बहुत शौक है जी मेरे को, इसीलिए मैंने आपके वीकेंड जो है वो छुट्टी कर दी है, तो घूमना नहीं मिल पा रहा था। क्वेश्चन नंबर 5, नासा ने भारतीय मूल की किस दिवंगत अंतरिक्ष यात्री के नाम पर एक कमर्शियल स्पेसक्राफ्ट लॉन्च किया है? ठीक है, ये मैंने इसलिए बोल दिया क्योंकि आपको पता है मेरी हिंदी कैसी है कई बार। NASA launch a commercial spacecraft named after which late astronaut of Indian origin, और इसका आंसर है आपका कल्पना चावला। ये भी अच्छा क्वेश्चन है, स्टार क्वेश्चन है। नासा अगर कुछ लॉन्च कर रहा है वो भी एक इंडियन ओरिजिन के लिए, मतलब इंडिया से जो ओरिजिन रखती हैं कल्पना चावला, आपको पता होगा इनके साथ जब एक दुर्घटना हुई थी, ये वापस आ रही थी, आ, तो कैसे क्या रहा था, तो ये याद रखना है, ठीक है जी।
चलो क्वेश्चन नंबर फाइव डिस्कस कर, सिक्स डिस्कस करते हैं। अमेरिका ने किस देश के व्यक्तियों के खिलाफ नए प्रतिबंधों की घोषणा कर दी? America has announced new sanctions against individual from which country? इसका आंसर है जी सीरिया। आपको पता होगा सीरिया में इस टाइम गृह युद्ध चल रहा है। युद्ध ग्रस्त सीरिया पर नए प्रतिबंधों की जो है घोषणा कर दी है आपकी अमेरिका ने 30 सितंबर 2020 को। इन प्रतिबंधों के लिए एक सूचीबद्ध मुख्य संस्थान दूर, दूरसंचार, पर्यटन, प्रौद्योगिक उद्योगों और सीरिया सेना के कुछ भागों में काम कर रही सीरियाई कंपनियां हैं, ठीक है, उन पे ये जो है प्रतिबंध लगाया गया है। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ आज का इसरो। इसरो क्वेश्चन आते ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, स्टार क्वेश्चन हो जाता है अपने में जैसे इसरो आता है। अच्छा भाई इसरो की मैं वैसे फुल फॉर्म नहीं बताऊंगा, लेकिन कुछ बच्चे जो हैं जल्दी से फटाफट नीचे कमेंट कर दो, देखो कितने बच्चों को जो है इसरो के फुल फॉर्म आती है। दूध का दूध और पानी का पानी होने जा रहा है। इसरो साल 2025 में किस ग्रह पर अंतरिक्ष मिशन शुरू करने की योजना बना रहा है? स्टार क्वेश्चन है, बहुत अच्छा। ISRO plans to launch a space mission on which of the planet in 2025? पड़ोसी दे पड़ोसी देश कह रहा हूँ <laughs> पड़ोसी ग्रह वीनस पे जो है प्लान कर रहे हैं एक स्पेस मिशन फ्रांस के साथ मिलके इंडिया इसरो 2025 में, ठीक है, ये याद रखना है आपको। और इसरो की फुल फॉर्म मैंने नहीं बताई है ना मैं बताऊंगा, अगर ये भी बतानी पड़ेगी तो भैया बेड़ा गर्ग। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने कुशल कोविड 19 प्रबंधन के लिए किस भारतीय राज्य सरकार की प्रशंसा की है? Which Indian state government has been praised by the World Health Organization for efficient COVID-19 management? और इसका आंसर दिल्ली नहीं उड़ीसा है। दिल्ली मत सोचना दिल्ली वालों, इसका आंसर है उड़ीसा। आपको पता होगा एक चक्रवात एम्फान करके भी एक चक्रवात आया था, वो भी इन्होंने कोविड के दौरान देखा था इस स्टेट ने, और बाकी सारी चीज़ें भी थी। तो डब्ल्यू एच ओ कहता है कि इतना सब कुछ होने के बाद भी बहुत ही इफेक्टिव तरीके से ये लोग जो हैं डील कर रहे हैं कोविड नाइन्टीन से जो उड़ीसा, तो इसलिए प्रेज किया गया डब्ल्यू एच ओ की तरफ से उड़ीसा राज्य को, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ लेते हैं आज का। भारत ने औषधियों में इस्तेमाल होने वाला कच्चा माल ए भैया सोडियम सल्ट्राइल किस देश से कथित डंपिंग की जांच शुरू की है? क्या क्वेश्चन है भाई ये। India has launch an investigation into alleged dumping of ceftriaxone sodium sulfate, a raw material used in medicine from which country? और इसका आंसर है हाँ जी बिल्कुल सही, चीन। ठीक है, ध्यान रखना है, चीन पे जो है इन्होंने इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी है इस मेडिसिन, एक मटेरियल जो मेडिसिन में यूज होता है, ये उस मेडिसिन मटेरियल का नाम है, उस पे इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी है कि जो है इनमें कुछ धांधली या गड़बड़ चल रही है। ये नोट्स में लिख लेना आपने।
चीन से रिलेटेड क्वेश्चन इंपॉर्टेंट ही होता है। विश्व शिक्षक दिवस, वर्ल्ड टीचर्स डे, हम सब टीचर्स बनना चाहते हैं, कुछ हैं कुछ बनना चाहते हैं। निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हम लोगों के लिए, भूलना मत कभी भी। World teachers day is celebrated on which of the following day? इसका तो आंसर कर दो भाई, ये भी नहीं पता है तो एक, एक काम करना, डंडा उठा के मेरे सर में मार दो। टीचर बनना चाहते हो तो ये पता होना चाहिए। और इसका 5 सितंबर मत दे देना आंसर, क्योंकि इसका 5 OCTOBER आंसर है। कहीं कह दो कि सर आपने तो गलत लिख दिया है। तो मैं बता दूं आपको, पूरे विश्व भर में पाँच OCTOBER दो हज़ार, सॉरी, पाँच OCTOBER को विश्व शिक्षक दिवस मनाया जाता है। इसे अंतर्राष्ट्रीय शिक्षक दिवस, इंटरनेशनल टीचर्स डे के रूप में भी जाना जाता है। यह दिवस दुनिया में शिक्षकों की स्थिति में सुधार लाने के उद्देश्य से मनाया जाता है। यूनेस्को और अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के बीच वर्ष 1966, ध्यान रखना भाई, हमेशा की तरह 1966 में एक बैठक में इसका निर्णय लिया गया था। 1966 से 5 OCTOBER को जो है आपका वर्ल्ड टीचर डे जो है मनाया जाता है। ये हमारे आज के 10 क्वेश्चन हैं। कैसे लगे जी आज की आपको क्लासेस कैसे लगी, जो सुबह 9 बजे स्टार्ट हुई थी और रात के बज गए हैं साढ़े दस, साढ़े दस नहीं सवा दस तो हो ही गए हैं, ठीक है। तो भाई सुबह से रात तक की आपकी 6 क्लासें रही हैं आपको, एक्सेप्ट मैथ्स। मैथ्स में थोड़ी वॉइस प्रॉब्लम थी और सर फर्स्ट टाइम पढ़ा रहे हैं तो उन्हें थोड़ा सा टाइम दें आप, एक वीक का टाइम दें, उन्हें समझने की कोशिश करें, सर को समझें, सर आपको समझे, ऐसे ही काम चलेगा, ठीक है ना। बाकी मेरे को क्लासेस बताओ आपको कैसी लगी, फीडबैक ज़रूर देना। और भाई एक आप सबसे रिक्वेस्ट है मेरी कि आप लोग जो है रेगुलर वीडियोस नहीं देखते हैं। अब तैयारी जब मैंने कमर कस ली है, मैं छः छः वीडियो लेके आ रहा हूँ एक दिन में, तो तैयारी आपको भी करनी पड़ेगी, ठीक है ना। अब पता है प्रॉब्लम क्या है, अगर मैं अभी इन क्लासेस को पेड कर दूँ ना, आपको सिर्फ उन बच्चों को जोड़ूँ अपने साथ कि भाई पाँच हज़ार रुपये दो पहले, तब जो है आप इन वीडियोस को देख सकते हो। तो जितने बच्चे पाँच हज़ार चाहे वो एक हज़ार बच्चे हों, वो एक हज़ार के एक हज़ार बच्चे ना सारी वीडियो देखेंगे। क्यों? क्योंकि उन्होंने पैसे दिए हैं। लेकिन जो चीज़ फ्री में बढ़ रही होती है ना, वो खैरात की लगती है हमेशा। ऐसे लगती है अरे ये तो ऐसी है, इसको क्यों देखेंगे। नहीं, सही बात बता रहा हूँ, बुरी लगे अच्छी लगे सही है, लेकिन जैसे ही मैं आपसे इससे पैसे ले लूंगा ना, तो आप एक एक वीडियो देखेंगे जाके। क्यों? क्योंकि पैसे दिए हुए हैं। अब अट्ठारह अट्ठारह बीस बीस हज़ार रुपये आपने टी एन कॉलेज और पता ना कहाँ का बीस बीस हज़ार रुपये, उसके बाद मेट्रो में भी जाना, बसों में धक्के खाना। अब घर पे जा बैठ के भी अगर आपको अच्छा कंटेंट मिल रहा है तो सिर्फ दो हज़ार बच्चे तो व्हाट्सएप पे जुड़ चुके हैं मेरे साथ, दो हज़ार। उन दो हज़ार में से सिर्फ पाँच सौ बच्चे देखते हैं रेगुलर वीडियो। भैया तुम्हारी मर्जी है, जैसा मन करे जिसका। आगे आने वाले टाइम में हम भी पेड कर देंगे, हम इन्हीं पाँच सौ बच्चों को पढ़ा लेंगे, ठीक है। मत पढ़ो, अच्छा कंटेंट है। अगर तीन हज़ार वैकेंसी आएंगी, तीन हज़ार में से क्या होगा अपना पाँच सौ ये हो जाएंगे, सिंपल सा। आपका जो मन करे वो करते रहना। That's all for today. और सुबह नौ बजे से आपकी फिर सी डी पी की स्टार्ट हो जाएगी, दिव्या मैम लेंगी, और रात को साढ़े दस बजे तक ये CURRENT AFFAIRS की क्लास ऐसी चलेंगी। Till then bye, take care everyone, good night.